आज कंपैरिजन होने वाला है Helio G99 versus Snapdragon 778G plus. 778G का कंपैरिजन मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। अब बात की जाए यहाँ पे सबसे पहले रिव्यू में सीपीयू परफॉर्मेंस स्कोर के साथ, तो यहाँ पे हीलियो का स्कोर 37 आएगा, वहीं स्नैपड्रैगन का 55। तो यहाँ पे मतलब स्नैपड्रैगन की परफॉर्मेंस आपको काफ़ी तगड़ी देखने को मिलेगी। तो कॉर्टेक्स की बात मैं आगे करने वाला हूँ, तो आगे देखते रहिए। एंड गेमिंग परफॉर्मेंस की बात की जाए तो हीलियो का स्कोर 26 आता है, स्नैपड्रैगन का 47। जीपीयू एंड गेमिंग ग्राफिक्स की बात भी मैं आगे करने वाला हूँ, तो उसे भी देख लीजिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे अगले रिव्यू बैटरी लाइफ की। तो बैटरी लाइफ यहाँ पे फैब्रिकेशन पे डिपेंड करता है। तो Helio G99 का स्कोर 84 आता है, वहीं स्नैपड्रैगन का 85। तो देखते हैं किसका फैब्रिकेशन है बेटर। एंड अंतुतु की बात की जाए तो Helio G99 का स्कोर जो है three lakh seventy four thousand six hundred and eighteen आएगा, वहीं स्नैपड्रैगन का five lakh fifty three thousand five hundred and six. Geekbench की बात करें तो गीक बेंच भी एक बेंचमार्क स्कोर है जो कि सिंगल कोर और मल्टी कोर पे दिया जाता है। तो सिंगल कोर में हीलियो का स्कोर 561 आता है, स्नैपड्रैगन का 821। मल्टी कोर की बात की जाए तो यहाँ पे हीलियो का स्कोर 1834 आएगा, वहीं स्नैपड्रैगन का 2975 देखने को मिलेगा। मतलब कि स्नैपड्रैगन यहाँ पे सिंगल कोर और मल्टी कोर दोनों में भी बेटर देखने को मिल जाएगा। थ्री मार्क की बात की जाए तो थ्री मार्क यहाँ पे हीलियो का निकल के आता है 1229, वह स्नैपड्रैगन का आता है 2633। Hi friends, welcome back to my channel tech room. मैं हूं गौरव और आज मैं बात करूंगा पूरे स्पेसिफिकेशन के बारे में। अगर आपको यहाँ से वीडियो को पसंद आ रही है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं एंड अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा एंड अगर कुछ पूछना होगा तो कमेंट भी कर लीजिएगा। बात कीजिए यहाँ पे इन्फॉर्मेशन में हीलियो का अनाउंस डेट है मई 2022 एंड स्नैपड्रैगन का अक्टूबर 2021। क्लास की बात किया तो दोनों ही मिड रेंज में आते हैं, लेकिन यहाँ पे स्नैपड्रैगन आपको थोड़ा सा महंगा फोन में देखने को मिलेगा। एंड मॉडल नंबर की बात की जाए, स्नैपड्रैगन का मॉडल नंबर है S M seventy three twenty five A E. अगर इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पे मुझे फॉलो करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है। बात की जाए यहाँ पे दोनों के आर्किटेक्चर की तो दोनों ही प्रोसेसर ऑक्टो कोर प्रोसेसर्स देखने को मिल जाते हैं। हीलियो में यहाँ पे two core two point two gigahertz clock Cortex A seventy six, वहीं six core two point zero gigahertz clock Cortex A fifty five देखने को मिलेंगे। स्नैपड्रैगन की बात की जाए तो यहाँ पे पहला जो कोर है वो two point five gigahertz clock Kryo six seventy prime Cortex A seventy eight देखने को मिलेगा। वहीं three core two point two gigahertz clock Kryo six seventy gold Cortex A seventy eight and last जो फोर कोर है one point nine gigahertz clock Kryo six seventy silver Cortex A fifty five देखने को मिलेंगे। मतलब यहाँ पे स्नैपड्रैगन तो डेफिनेटली बेटर है because उसके पास फोर कोर ऐसे हैं जो कि कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट सपोर्ट के साथ आते हैं एंड दोनों की फ्रीक्वेंसी भले ही अलग अलग है, लेकिन यहाँ पे दो चार कोर ऐसे हैं इसके पास जिसके पास कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट का सपोर्ट है। वहीं हीलियो में आपको कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स वाले दो ही कोर मिलते हैं। अब बात की जाए मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी क्लॉक स्पीड की तो हीलियो जो है टू थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक देखने को मिलेगा, वहीं स्नैपड्रैगन टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ पे देखने को मिलता है। एंड सीपीयू फैब्रिकेशन की बात की जाए तो दोनों ही प्रोसेसर सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं। परफॉर्मेंस बेटर होने की वजह से यहाँ पे स्नैपड्रैगन थोड़ी सी बैटरी भी ड्रेन कम करता है। अब बात करते हैं यहाँ पे ही ग्राफिक्स सपोर्ट की, तो हीलियो के पास है Mali G fifty seven M C two, उसका आर्किटेक्चर जो है वॉल हॉल है। वह स्नैपड्रैगन के पास है अपना Adreno six six forty two L जिसका आर्किटेक्चर एडनो सिक्स हंड्रेड है। एंड फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो हीलियो आपको सात सौ से आठ सौ मेगाहर्ट्ज़ पे देखने को मिल जाएगा, वह स्नैपड्रैगन five hundred to six hundred मतलब पाँच सौ से छः सौ मेगाहर्ट्ज़ पे देखने को मिलेगा।
बात की जाए यहाँ पे इसके फ्लोटिंग पॉइंट्स की, तो फ्लोटिंग पॉइंट्स यहाँ पे हीलियो को आपको फोर थर्टी फाइव प्लस देखने को मिलेंगे, स्नैपड्रैगन के भी नहीं आए हैं। अब गेमिंग ग्राफिक्स की बात कर ली जाए तो Helio G ninety nine Infinix Note twelve Pro four G में मिलेगा, वहीं स्नैपड्रैगन नथिंग फ़ोन वन पे। पबजी मोबाइल के साथ स्टार्ट करें तो मैक्सिमम फ्रेम रेट दोनों में आपको अलग अलग देखने को मिलेगा। हीलियो में फोर्टी वहीं स्नैपड्रैगन में सिक्सटी का सपोर्ट मिल जाता है। एंड ग्राफिक्स सपोर्ट की बात की जाए तो हीलियो में एच डी आई का सपोर्ट मिलेगा, वहीं स्नैपड्रैगन में एच डी आर के साथ ultra support. And C O D mobile की बात की जाए तो सी ओ डी मोबाइल में यहाँ पे थर्टी एंड फोर सिक्सटी का सपोर्ट रहेगा, जो कि हाफ है लगभग। आपको हीलियो में आपको कम सपोर्ट मिलता है सी ओ डी मोबाइल के लिए। वहीं ग्राफिक्स की बात की जाए तो हीलियो में मीडियम के साथ हाई का सपोर्ट मिलता है, स्नैपड्रैगन में वेरी हाई के साथ वेरी हाई गेम चलेगी। वैसे ये अलग अलग फ़ोन में अलग अलग हो सकता है, अलग अलग ओएस पे भी अलग हो सकता है, एंड गेम का वर्जन क्या है आपका ये भी डिपेंड करता है। बात करें रैम एंड यहाँ पे स्टोरेज की, तो रैम भी डिपेंड करता है आपके कैसा परफॉर्मेंस आपको चाहिए। अगर आपका RAM L P D D R three है तो बेकार सी परफॉर्मेंस मिलेगी, वहीं L P D D R five X है तो काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस मिल जाएगी। तो ये जो Helio G99 हो L P D D R four X RAM के सपोर्ट के साथ आता है। वहीं यहाँ पे इसकी रैम फ्रिक्वेंसी जो है four thousand two hundred sixty six megahertz की है। इस यहाँ पे जो कि स्नैपड्रैगन जो है L P D D R five RAM को सपोर्ट करता है, इसकी RAM frequency three thousand and two hundred megahertz की है। मीन्स यहाँ पे स्नैपड्रैगन के पास एक प्लस पॉइंट और आ जाता है। स्टोरेज की बात की जाए तो स्टोरेज में यहाँ पे Helio U F S two point two का मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है, जबकि Snapdragon U F S three point one के साथ काफ़ी बेटर बन जाएगा। अब वीडियो प्ले प्लेबैक की बात की जाए तो यहाँ पे वीडियो कैप्चर वीडियो प्लेबैक में भी स्नैपड्रैगन बेटर है, four K at thirty F P S का मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है। वैसे हीलियो जो है two K at thirty F P S. Display support की बात की जाए तो हीलियो एंड स्नैपड्रैगन दोनों ही सेम रहेंगे two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels के साथ। कनेक्टिविटी की बात की जाए तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन इसमें बेटर निकल जाएगा बिकॉज ये फाइव जी सपोर्ट कर लेता है। वहीं हीलियो एक फोर जी प्रोसेसर है, फोर जी में इसके पास है एल टी के थर्टीन का सपोर्ट, में स्नैपड्रैगन के पास है एल टी के ट्वेंटी फोर का सपोर्ट। एंड ब्लूटूथ में दोनों ही प्रोसेसर सेम देखने को मिलेंगे ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू के साथ। प्रोज एंड कॉन्स की बात की जाए तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन एक क्लियर विनर है बिकॉज एक थोड़े महंगे फ़ोन में भी देखने को मिल जाता है। इसके पास जो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट है वो काफ़ी तगड़ा है कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स से। ग्राफिक्स भी इसका काफ़ी तगड़ा देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे बात करें इसके कैमरा की तो इसमें फोर के का सपोर्ट आपको मिल जाएगा। एंड कनेक्टिविटी भी हीलियो से बेटर है। तो हीलियो में आपको एक चीज़ सेम देखने को मिलेगी जो कि ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू एंड एक चीज़ आपको और देखने को मिल जाएगी, वो आप बताइएगा। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपको कौन सा प्रोसेसर पसंद है और एक चीज़ और क्या जो रह गई है जो हीलियो एंड स्नैपड्रैगन में कॉमन है। एंड अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.